Yes people, good morning, good afternoon, good evening to all intermediate and CA final students. So बहुत सारे बच्चों की कुछ क्वेरी आ रही थी तो मैंने सोचा उसका रिप्लाई कर दूं। पहली चीज तो सर न्यू सिलेबस है और न्यू सिलेबस में क्या इनकम टैक्स में कोई बहुत ज्यादा आमूलचूक परिवर्तन है, मींस बहुत ज्यादा क्या ड्रास्टिक Amendments है? Answer is no, don't worry about that. इतने Amendments नहीं है, Amendments है करके by finance act 2023 as well as some topics are change और new topics are incorporated in the income tax. तो अगर मैं बात करूं सीए इंटरमीडिएट की, तो इंटरमीडिएट में तो कुछ सेक्शंस को हटाया गया है, थोड़े बहुत Amendments है, जो टीडीएस टीसीएस वगैरह टॉपिक है उसमें थोड़े ज्यादा Amendments है, तो Amendments बाय फाइनेंस एक्ट 2023 है। But when it's comes to the CA final student, तो फाइनल स्टूडेंट्स के लिए ऑब्वियसली यहां पे कुछ टॉपिक्स ऐसे हैं जो नए ऐड किए गए हैं। सर कौन कौन से टॉपिक है जो नए ऐड किए गए हैं, तो मैं बताऊं यहां पे नए ऐड कौन कौन से टॉपिक किए गए हैं। जैसे एग्जाम्पल के लिए आपका एक तो तुम्हारा जो टॉपिक है that is the tax audit and ethical compliance है, ये ऐड किया है। उसके साथ साथ में आपका जो ब्लैक मनी एक्ट है 2015 है वो ऐड किया गया है। तो कुछ ऐसे ये दो टॉपिक है वो ऐड किए हैं। एंड उसके साथ साथ में जो आपके इंटरनल Amendments है वो Amendments बाय फाइनेंस एक्ट 2023 है वो है ही है करके, ठीक है। चलिए अब क्वेश्चन ये आता है कि सर आप अमेंडमेंट लेक्चर हमको देने वाले हो या नहीं देने वाले हो? आंसर is yes, मैं हर बार देता हूं। लास्ट के 2017 से लेके 2024 चल रहा है, एक भी एग्जाम ऐसा नहीं हुआ कि जहां मैंने अमेंडमेंट लेक्चर ना दिए हो free of cost. So free of cost आपको अमेंडमेंट लेक्चर मिल जाएंगे, जल्दी ही मिल जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं। अब क्वेश्चन यहां पे ये बच्चों को आता है कि सर हमको क्या क्लास लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, या नई बुक लेनी चाहिए या ओल्ड बुक से कंटिन्यू करें? Because मैं देख रहा हूं लास्ट जब से रिजल्ट आया मेरे पास में कम से कम 500 मैसेज ये आए हैं कि क्या हमको नया बुक लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। My recommendation to all of you guys, go with the new book. आप कैसे भी उसको अरेंज करिए, या तो फ्रेंड के पास से अरेंज कर लिए, आपका फाइनेंशियल इशू है तो, या फिर अगर मान लो आप बाय कर सकते हैं तो ऑब्वियसली आपको नई बुक लेनी चाहिए। Why new book? Because there are some amendments और इस बार मेजर Amendments है, एज वेल एज the मैं आपको ये बोलूंगा कि मैंने बुक्स इस बार बहुत अच्छी बनाई है। अगर आप देखोगे ये वाली 2024 की book, that is the amazing best book of my life as intermediate as well as final दोनों के लिए। तो आपको रिविजन लेक्चर मैं यूट्यूब पे फ्री देने वाला हूं, अमेंडमेंट लेक्चर है वो भी मैं आपको यूट्यूब पे फ्री देने वाला हूं। लेकिन बहुत सारे बच्चे हैं जिन्होंने क्लास पहले कर रखा है और वो चाहते हैं कि हम उसको रिवाइज करें। तो रिवाइज करने के लिए हमको सर क्लास अटेंड करना है। तो देखो क्लास अटेंड करना चाहिए या नहीं, इसमें दो चीजें हैं। पहली चीज ये है कि अगर आपको कॉन्सेप्ट आते हैं, कॉन्सेप्ट आने का मतलब होता है कि आपका कॉन्सेप्ट वगैरह सब क्लियर है, कुछ प्रैक्टिस का इश्यू है तो आप सिर्फ प्रैक्टिस करिए, क्लास लेने की जरूरत नहीं है। बट क्लास लेने की जरूरत कब है कि जब आपको कॉन्सेप्ट में दिक्कत है। अगर आप कॉन्सेप्ट को रिकॉल नहीं कर पा रहे हो, आप एग्जाम में लिख नहीं पा रहे हो, आपको कॉन्सेप्ट ही गलत जा रहे हैं करके, ठीक है, आपको मार्क्स ऐसे मिल रहे हैं कि जहां कॉन्सेप्ट का क्लैरिटी नहीं है, then you should go with the classes, आपको क्लासेस लेना चाहिए। सर क्लासेस कौन सा लेना चाहिए if we are appearing for the May 24 exam, guys don't go for the regular batch, आप फास्ट ट्रैक बैच लीजिए। अगर आपने पहले क्लास ले रखा है तो आप फास्ट ट्रैक हमारा जो एग्जाम ओरिएंटेड बैच है वो आप ले सकते हैं। सर बैचेस के लिए हमको कौन सी वेबसाइट पे जाना पड़ेगा? तो B B virtuals dot com है, वहां से आप बैचेस है वो ऑर्डर कर सकते हैं। ठीक है, चलिए, तो ये क्लेरिफिकेशन था जो आपको देना था। बाकी revision lecture, amendment lecture, I am ready for that. Next four five days में इंटरमीडिएट के तो रिवीजन लेक्चर मैंने चालू कर दिए, अमेंडमेंट लेक्चर है वो सीए फाइनल के लिए भी आने चालू हो जाएंगे और रिवीजन लेक्चर भी सीए फाइनल के लिए जल्दी ही आने वाले है करके। So thanks a lot people, that's enough for today from my side, bye.